हेलो गाइस कैसे हो आप सब मैं हूँ जोती और एक बार फिर से आप सब का स्वागत है स्टूडेंट खबरी की पाठशाला में जहां हम देने वाले हैं आपको तो दोस्तों मिझे बहुत दिनों से कमेंट आ रहे हैं कि मैं एक ऐसा वीडियो बनाओ जो की मुंबई में की कौन से टॉप टेन प्राइविट इंजीनियरिंग कॉलेज है मुंबई महरास्ट्र में उसके उपर मैं वीडियो बनाओ तो मैं ये भी बता दूँ आज मैं पूरा शॉटने सब बताने वाली हूं कि टॉप टोस्तों कॉंसे कौलेजिज हैं कवस्टेब्लिष हुए क्लेस permitted कैसे की स्ट्रॉक्चर यह सब कैसा है इन कॉलेजेश के पहले मैं बता दूँ वो भी अप्लोड हो जाएंगे तो आप बहां से जाके पूरा देख सकते हो तो आज मैं में में बताने वाली हूँ कि कौन से टॉप 10 प्राइवेट इंजिनिरिंग कॉलेज है मुंबई में तो सबसे पहला आता है यहां पे केजे सॉम्या कॉलेज ओफ इंजिनिरिंग इसके कारे में मैंने वीडियो बनाया है वहां से आप पूरा इंफॉर्मिशन कलेक कर सकते हो यहां पे मैं बता दू कि यह जो कॉलेज है इसको अग्रिगिटेटिव मिला गया है एंड डबाले सी से एक ग्रेट से मतलब इनको कहा गया है इनको स्टेटिस उसका मिला गया है अप् पूरफ चार एकर में फैला हुआ है अगर फेकल्टी की बात करूं तो 177 टोटल फेकल्टी हैं यहां की और स्टुडेंट्स भी एंड्रोल लगबग आप तीन हजार तक कर सकते हो 29.97 मतलब तीन हजार तक लगबग स्टूडेंट्स टोटल एंड्रोल है यहां पे फीस और भी प्लेस्मेंट, कॉन्स, प्रोस यहां मैंने बता चुके हैं तो आप पिछले वीडियो में देख लेना वो सेकेंड है कि भारतिय विद्या भवन सर्दार पतेल कॉलेज और इंजीनिरिंग यह इस्टैबलिश वा था 1902 में बहुती वास्ता कैंपस है 45 अकर में फैला गुछ, के उपर बोल सकते हैं, पे 0.223.5ja को अब अधी स्कॉलेशिप भी इस ऊब्रयबल कर वाता था थे college third most college top में जो है वो है सरदार पतेल इंस्टिट्यूट ऑफ टेकनोलोजी जो की established हुआ था 2005 में ये भी 47 एकर में फैला हुआ है तो मतलब बहुत बास्त है हर फैसिलिटी आपको केंपस के अंदर ही within the campus आपको हर फैसिलिटी दी जाती है यहां पे जहां का भी फैगेल्टी स्टूडेंट रेशियो अच्छा है मतलब की टोटल फैगेल्टी लगबग 59 और जो टोटल स्टूडेंट्स एंड्रोल किये गए है 1404 है यहां की है थोड़ी जादा चार सल के बीटे का प्रोग्राम कर रहे हो विद्यालंकर इंस्टूट ऑफ टेक्नोलोजी जिसका जो इस्टैबलिश हुआ था 1999 में 11 अकर में फैला हुआ यह पूरा लेंड है टोटल फैकल्टी यहां की 167 है और जो स्टूडेंट्स एंड्रोल हुए है उनके सबसे 3571 है मतलब 3571 है तो कहीं नकहीं फैकल्टी काम है स्टूरेंट्स के इसाब से फीज जो है यहां की थोड़ी जादा है बीटेक की आप लगबग 6 लाग तक लग जाता है 5-6 लाग तक जो के अफोर्डेबल इतने नहीं हो पाता है फिफ्थ कॉलेज अगर मैं बताओं तो मुकेश पतले स्कूल आफ टेकनोलोजी मैनेजमेंट एन इंजेनिरिंग जो की 2004 में स्टैबलिश हुआ था यहां पे अगर हमें फीज की बात करूं तो बीटेक की फीज यहां की जो है 10.8 लाग तक है तो आप बोल सकते हो थोड़ी जाधा है प्राइविट कॉलेज है तो मतलब थोड़ी नहीं ही जाधा जो अपोर्ट करना नहीं अतना हो पाता है फिकल्टी हां के 202 है 202 लगबग फिकल्टी है यहां पे स्टूडेंट्स भी लगबग 2-3 अजार तक होंगे फिक्स टॉप मोस्ट कॉलेज है फादर सी आर कॉलेज ओफ इंजीनियरिंग जो की स्टैबलिश हुआ था 1984 में 60 फिकल्टी है यहां की टोटल लॉय स्टूडेंट्स अगर मैं टोटल इंरॉल्मेंट बता हूं मतलब रेशियो स्टूडेंट्स का फिकल्टी इस आप से तो 11 777 है जो की ठीक है बोल सकते हो आप लोग अच्छा है फीस यहां की बीटेक की है लग चार साल की अप्रोक्स 5.56 लैक तक आ जाती है सेवन का कॉलेज है सेवन टॉप मोस्ट कॉलेज है दौरका डाज जे संग्वी कॉलेज ओफ इंजीनिरिंग जो की 1994 में फाउंड किया गय फेकल्टी है और स्टुडेंट्स जो एंडरोल होते हैं लग बग 3,000 तक होते हैं यहां की जो पीस है वो भी अगर मैं बताऊं पीटेक की चार साल की लग बग 6 लाग तक आ जाती है यहां की फीस एट कॉलेज अगर मैं बताऊं टॉप का है थाकुर कॉलेज ओफ इंजीनि आके जो स्टुडेंट्स एंडरोल किये गा है 3,182 है जो की काफी जादा है फेकल्टी के आप से फीस भी थोड़ी जादा है फीस है बीटेक की 5.22 लाग अप्रॉक्स इतनी आ जाती है आपकी होस्तिल फीस इंक्लूड नहीं कर रही हूं वो अलग से है बाकी जो बीटेक का प्रोग्राम आप कर रहे हो उसमें इतनी फीस लगबग आ जाती है 9th college जो है 9th top में college है वो है Don Bosco Institute of Technology जो की फाउंड किया गया है 2001 में यहां के भी faculty student का ratio बताओ तो total faculty 72 है तो इसके हिसाब से total students enroll होते है 1516 यहां पर फीस यहां की भी लगबग 4-5 लाग के बीच में आ जाती बीच की फीस चार साल की hostel नहीं है include मैं पहले ही बता रही हूं पूरे जतने ही दस college बता रही हूं hostel fees include नहीं है 10th top में college आता है अमंग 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 10 top most colleges private engineering college में से आता है यह St. Francis Institute of Technology जो की 1999 इस्टैबलिश हुआ था जो की फैला हुआ है लगबग campus का size 5 acres में दो बताओ तो बताओ तो फैकल्टी यहां के 74 है उसके हिसाब से 1783 है यहां के ratio total students enrolled fees भी यहां की ठीक है मतलब अप्रॉक आप यह बोल सकतो कि 4.41 lakh है 4 साल का माल चार साल का जो course है बीटेक का उसका तो ये मैंने पूरा कवर कर लिया इंजीनिरिंग टॉप टेन इन प्राइवेट इंजीनिरिंग कॉलेज कौन से है मुंबई में अगर आपको इसकी पूरी इंडेप्ट इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैंने पहले भी स्टार्टिंग वीडियो में भी बोला अभी फिर से बोल रही हो हमने इसके बहुत यह लगबग दस पैसे प्राइवेशन नवीट को बेचिया है तो हमारे साथ बने रहना कंट्यूइस्ली उनको भी बोलना अपने दोस्तों उनको भी subscribe करें ताकि उनको भी right time पर right information मिल पाए और अपने आपको admit कर पाए एक अच्छे से college, एक अच्छी सी university में और मेरा वीडियो पसंद आया हो तो like जरूर करना है and stay tune with us guys